नमस्कार सातियों पहला सवाल हाली में किस देश के नवनिर्वाचित सानसद ने संस्कृत भासा में सपयत ग्रहड की है हाँ माई गौड ये तो भाई प्राउड का है क्योंकि संस्कृत भासा में मेरे प्यारे मित्रो हमने का बिलकुल तगड़ा काम कर दिया है साब गौरव सर्मा जी ने काम कर दिया साब सर्मा जी का लड़का तो बहुत आगी है किरकेट में भी आगी है तो साब इसमें भी आगी है वो सर्मा जी नहीं है मेरे प्यारे मित्रों ठीक है ना न्यूजी लेंड में की है अभी तो न्यूजी लेंड की प्रदान मंत्री से अपने मित्रों को मिलवाएंगे साब दर्सन करवाएंगे अब मित्रों के माईंड में सवाल बनने लगा कि सर पहली यह बताओ नीजिलैन्ड की भासा है कौन से हमने कहां साब बिलकुल बताएंगे क्यों नहीं बताएंगे B-Option से यह नीजिलैन्ड की भासा है मा ओरी मेरे प्यारे मित्रों लिख भी लेना साब जैसा पेन चलता है वैसा काम तुम करी ही देंगे साव आपके लिए लोटें सच मा ओरी भासा है और अपनी सास्त्रिय भासा है संस्कृत भासा में सपत लिए चलिए मित्रों बीजा बना लेते हैं न्यूजिलेंड का यात्रा करी लेते हैं साव थोड़ी बहुत दर्सन दिखाएंगे पहले तो प्रधान मंत्री से मिलवा देते हैं सभी मित्रों को साव मिली जी आराम से इनका नाम है जैंसिका अरडन चलेंगे ना नीजिलेंड आईए मेरे पैरे मित्रो स्वानसद जी के भी दर्सन करा देते हैं साहब गर्व की बात है कि दोनों भासाओं में इन्होंने साहब का क्या काम ही कर दिया है गजब का देखिये कितना तो ताजा ताजा खवर लेकर के आते हैं मित्रो आपके लिए 27 नमंबर की साहब खवर लेकर के आएं थोड़ा वत्तु काम हमारे लिए भी तो आप कर दिया करो साहब कोई तोफा हो तो भेज दो आप और तोफा मेर भेजना चाते हैं मित्रों तो दम लगा कर के सैसन को सभी गुरुप में सेयर कर दो बस इतना ही तो काम करना है ये साव सुना सुना तो लग रहा है और दिख भी रहा है आस्ट्रेलिया है मेरे प्यारे मित्रों ये बेश्टन ऐस्टेलिया है उपर बाले को साव नौर्थन कहते हैं इदर साउथ है साव, इदर किउस लेंड है याद करिए मेरे प्यारे मित्रों निउ-साउठ वेल्स है ये विक्टोरिया रानी है साव विक्टोरिया ये है तस्मानिया मेरे प्यारे मित्रों ये भाया ऐसा लगता है किसी ने प्यारी मुपत में साब बिलकुल ही खा लिया इसे तो Great Australian White कहते हैं इदर मेरे प्यारे मित्रों ये कोरल की बनवी रीफ है जो दुनिया की सबसे बड़ी साब रीफ है Australia की जिसे हम Barrier Reap कहते हैं मेरे प्यारे मित्रों इदर औरा फोरा सी है साब ये Gulf of Carpentria है इदर तो साब तिमोर सागर है ये तो Australia की कहानी सुना दी हमने का हाँ या गजबी बात हो गई ना इदर आईए थोड़ा ये New Zealand की भी तो चर्चा करनी है साब बिलकुल करेंगे क्योंकि साब New Zealand बुरा नहीं मान जाएगा पैन ने हमारा भी साथ छोड़ दिया है New Zealand को दो भागों में अलग करता है साब साब कोकि स्टेट मेरे प्यारी मित्रो ये बीच में कटा कटा देख रहा है ये चल जा यार इसा मत किया कर बीच में यार बुछली नहीं रहे साब तो क्या करें बड़े आगे फिर नीजिलेंड को दो भागों में अलग करता है मेरे प्यारी मित्रों को किस्टेट आपको देखी गया न सेसन लेट किस वज़े से होता है साव इतनी टेक्निकल इस हुआती है लेकिन प्यार है आपका साव बढ़ते आगे किस देश की कैबिनेट ने बलातकारियों को केमिकल कोश्टरेसन की सजा देने की मनजूरी दे दी है मेरे प्यारे मित्रों भाया केमिकल कोश्टरेसन दिया जाएगा बलातकार जो करेगा साव उसको तो सजा देना स्वाबाविक है क्योंकि ये तो काम गलत काम की सजा मिलनी भी चाहिए मेरे प्यारे मित्रों ये तो भाया बालक ने काम कर दिया है बालक तो तगड़ाई काम करने लगा लेकिन आतंक वाद से पीछे तो नहीं जाता है बालक भी आफसन बिल्कुन सही है अब पैन चल गया देखिए पैन भी साव हुमारे साथ अच्छे तरीके से खिलवार करता है बारत है साव इसके पीछे ये वाला मेरे प्यारे मित्रों ये है अपना बालक यहां से निकलता है साव सीपैक जिसे क्या कहते हैplease चायना पाकिस्तान एकॉनोमिक कोरीडुर याद करिए यहां पर कौन सा पोर्ट बना ऐसा गौहादार पोर्ट तक कर देने के लिए इरान में बाई पास निकल दिया है चाबहार पोर्ट मेरे प्यारे मित्रों पाकिस्तान भारत को कौन सी लाइन कर दिये ये तो सभी को पता है रेड किलिप लाइन है अफगानस्तान के लिए डूरंड लाइन है चाइना के लिए मेक मोहल लाइन है ये सब भाया नाम दिये थे ये तो आपको सब को पता होगा बढ़े आगे हाली में लॉंच किया गया गरिमाग्रे कहा किया गया है लॉंच हमने का गुजरात के बड़ोधरा में किया गया ऐसा ट्रांसजेंडर लोगों के लिए किया गया है अब ये जितने भी ट्रांसजेंडर लोग हैं इन्हें अपने कार्ड बनवाने के लिए कहीं जाना ही नहीं है साथ अर्लाइन मद्यम से काम करिए आपका भी सम्मान है गजब की बात कर दी भई गरिमा ग्रेफ पूछा जाएगा मेरे प्यारे मित्रो बहुत ही मैत्पूर सवाल है किस समुदाई से संबंदित है साथ ट्रांसजेंडर समदाई से स्थित है मित्रों के सवाल बनने लगा ट्रांसजेंडर होते ही क्या है हाँ बिल्कुल सिंपल वासा में बताएंगे ट्रांसजेंडर कुछ भी नहीं है मेरे प्यारे मित्रो जब कोई भी व्यक्ति पैदा होता है पैदा होने के टाइम लिंग दूसरा होता है और सब बड़ा होने पर जो लिंग परिवर्तन आता है लिंग में उन्हें हम ट्रांस जेंडर कहते हैं उनका भी तो सम्मान है साव उनके लिए उनकी गरिमा के लिए हमने ग्रह बना दिया है साव सब सबिदा दी जाएंगी सिंपल साय साव सी ओप्सन बिलकुन सही है गुजरात के बड़ोदरा में बनाया है कली सावाल पढ़ायाता साव सम्मिदान दिवस कम मनाया गया था सभी मित्रों को पता है साव 26 नवंबर को मनाया जयाता है सम्मिदान दिवस सबी मित्रों को ये भी तो पता है 9 दिसंबर 1946 को साब पहली बैठक हुई थी हमने बिलकुल हुई थी फिर 26 नवंबर 1949 तक ये लागू हो गया था साब वो बन करके तयार हो गया था हमने भाग दो जो सिटीजन से पह न उसको लागू कर दिया था तब ये सवाल पूछा जाता है मेरे प्यारे मित्रों घुमा घुमा करके बताईए सम्विदान कब से अपनाया गया हाँ साब बिलकुल पता है न इसमें कौन सी रोकेट साइंस कर दिया आपने 26 नवंबर 1949 से अपनाया गया है पूर लागू कब हुआता 26 जनवरी 1950 को हुआ था मेरे प्यारे मित्रों ये डाउट के सवाल है केलियर कर लीजिये साब 26 नवंबर को मनाते हैं मेरे प्यारे मित्रों ये पता है ये ओप्सन बिलकुन सही है या ये है सेर जो मिल्क पी करके बड़े होते हैं तभी तो इस दिन मिल्क डेवी मनाते हैं याद कर लेना साब इनको कौन नहीं जानता है बताने की जरूत है नहीं है बड़े आगे और साब एक मर्टिवेशन लीजिए जिंदगी बहुत कुछ सिखाती है हाँ पता है न सिखाती है कभी हसती है तो कभी रुलाती है पर जो हर हाल में खुस रहते हैं न मित्रो खुस रहकर की देखिये तो सही मजाई कुछ और आजाएगा माइंड इतना आपका साब अब्जॉर्ब चीजों को करेगा न आनंद की प्राप्ती होगी आपको बहुत ऐसा समय आएगा जब आपको रोना पड़ेगा दुनिया आपसे कहीए रहे तो पागल है साब कुछ कर ही नहीं सकता है लेकिन करके दिखाना है साब ये डू डन डाई करना है मित्रो जिन्दगी बहुत कुछ सिकाती है कभी हस्ती है तो कभी रुलाती है पर जो हर हाल में खुछ रहते हैं जिन्दगी उनके आगे सर जुकाती है था क्या माई गौड लाए पिए भाई लाएन है गजब की है मित्रो आत्मसार गरिये से बढ़े आगे तरानवे में अकादमी पुर्सकार के लिए भारत की ओर से किस फिल्म को आधिकारिक मंजूरी मिली है मेरे प्यारे मित्रो बिल्कुल मिली है साब ओसकर अवार्ड 2021 के लिए जली कट्टू को मिली है हाँ साब जली कट्टू तो सुना सुना सा नहीं लग रहा हमने यार गजबी बात कर दी बताओ तमिल नाडू का तो ये खेल है साब बिल्कुल जो पंगल है ना उसी परव पर तो ये मनाए जाता है साब इसके द्रस से आपको दिखाएंगे ना मित्रो आप तो कहेंगे गजब का काम कर दिया भाई भी ओप्सन बिल्कुल सही है ओसकर के लिए नोमिनेट की गई इस फिल्म को 2021 के लिए तिरानवे में ओसकर जो पुरुसकार दे जाएंगे उसके लिए किया गया है पैन भाईया चल नहीं रहा है अब चलने लगा देखिए यही तो टेक्निकल इसू होते हैं देखिए साब कितना तकड़ा काम है साब किस से लड़ रहे हैं यह साब लड़ रहे हैं कि नहीं लड़ रहे हैं तागत है ना हिम्मत है साब यह है जल्ली कट्टू तमिल नाडू की बात है साब निवार भाई साब अभी आएं टकरा रहें साब बहुत सारा उदम मचा रहें तमिलनाडू पर हमने का मचाओ कोई दिक्कत नहीं हम निवर्ट लेंगे आपसे भी ओडि सार अंद परदेश तमिलनाडू ये साब बिलकुल का बिलकुल ये बाला है पूर्वी गाड ये बाला है पस्चमी गाड दोनों साब गले मिल जाते हैं गले मिलना भी अच्छा काम है निलगरी की पाड़ी परमिन देनों ने इस्तान भी चुल लिया एक्छा साब हम तो निलगरी वाली पाड़ी परमिनेंगे साब दोनों लोग मिल जाओ कोई दिक्कत नहीं है तमिल नाडू में सार अभी तूफान आया है निवार मित्रो याद कर लेना राइधानी चन्नाई है मुक्ष मंत्री एके पलानी स्वामी है राजपाल बनबारी लाल पुरोई थें लोगसवा 49 है राजसवा 18 है विदान सवा तो 234 है न साब राष्टु दान इंद्रा गां हाली में केंद्रीया मंत्री मंडल ने साब केंद्री मंडल को ज़्यादाई फोरम में नहीं आगी अपने इस में फोरम में फिजिकल कल्चर और खेलों के चेत्र में सयोक के लिए किं दो acost के बीच M.O.E.U. की स्वक्रती दी है अरे भया फिजिकल कल्चर का मतलब है खेल से स मंदित है मेरे प्यारे मित्रों याद कर ले ना बहुत ही मैचपूर सवाल है साब ये तो ब्रिक्स देश है ना साब हमें पता है मित्रों को ब्रिक्स वोर तो सब पता है साब अभी चर्चा कर लेंगे थोड़ी बहुत तो क्योंकि नए सदस्य भी तो जुड़ते हैं ब्रिक् पुझ के बड़ा बादेंगे साव फिजीकल पर काम जादा करेंगे हमने का कर लो साव हम को भी कोई दिक्कत है यह नहीं। कौन कौन से देशें ब्रिक्स में रसिया है, चाइना है, इंडिया है, ब्राजील है साब, साउथ अफ्रीका है। जिमो नील के बारे में कुछ सुना सुना सा लग रहा है तो बताओ छोड़ा इन्होंने का था 2001 में कि दुनिया के चार लोग मिल जाए ना साव दुनिया के तो दुनिया को एक अलग ही नीव दे देंगे तभी तो ब्रिक माने इन टूती ऐसा एक अलग ही ब्रिक बना देंगे दुनिया के लिए उन्होंने बताया था कि ब्राजील मिल जाए साव रसिया मिल जाए इंडिया मिल जाए और आपका ये चाइना मिल जाए तो दुनिया अलग ही रापर मुड जाएगी तो इनके जो अर्थ सास्त्री से साव इनके जो साब बोते बितमंत्री थे और ये लोग 2001 में मिल गए लेकिन 2009 में याद कर लिना मित्रों इनकी राष्ट्रा अद्दच मिल गए थे तवी 2009 में पहला संबिलन इसका ब्रिक्स का हुआ था अभी बारेवा संबिलन हुआ है साब इस पर आतंक बाद पर काम ज़्यादा किया गया है फोकस दिया गया है साब के आतंक बाद से कैसे निप्टा जाए कौन सा संबिलन हुआ है बारेवा हुआ है किस तरीके से हुआ है साब पता है बर्चुल तरीके से हुआ है फिर ये साउथ अफ्रीका मित्रों के सवाल बन रहा होगा माइंड में कब आया था साव हमने की यार गजवी बात कर दी कल ही तो पड़ाया था 2010 में आया है क्यों लोड ले रहे हो साव इस परिवार में जुटने के बाद सब कुछ आपको लिख करके तो मिलता है साव देने के लिए अपनी एक बैंक बना ले हमने का बना लो को दिक्कत भई रोक है आपको बनाओ कौन मन कौन रोक है ता है आपको बहिया इन्होंने साफ होटे ले जा गोशना पत्र के तहत 2014 में एक New Development Bank बना दी साफ कहां पर इसका मुख्याला बनाया चाइना के पास बनाया ड्रेगन के पास बनाया इसका मुख्याला संगाई में है से हम Brits Bank कहते हैं ये कानी थी मजे मजे में मित्रों को सिखा दी 12 सरकार ने COVID-19 बैक्सीन के विकास में तेजी लाने के लिए किस मिसन की सुरुआत की है मेरे पैरे मित्रों मिशन COVID सुरच्छा की की है डी ओप्सन बिल्कुन सही है इसे तो बताने की साफ जरूरत भी नहीं है क्योंकि बैक्सीन पर काम किया जा रहा है किस तरीका से बैक्सी हमें जंसं क्या इतनी बढ़ चुकी है कि गज़िदूरी तो बहुत पीछे है साफ हाली में कौन सा देश ओपन स्काई संधी ओपन स्काई ट्रीटी सुना सुना तो लग रहा होगा कालिनी गिराड छेतर भी सुना सुना सा लग रहा होगा तो ये भी आपने सुना होगा युद्धु आता ना सीत युद्धु आता हाँ भीया बिलकुल प्यार वाला युद्धु आता ना दुत्ती अभिस युद्धु के बाद उसके बाद दो देश आराम से मीठी मीठी लडाई लगते थे कोई बंगोला थोड़ी नहीं फोड़ा गया था इसमें साथ कौन को मानता ही नहीं मैं अपने मित्रों को इतनी कम सरल भासा में समझाओंगा ओपन स्काई संदी होती क्या ऐसा ये आकाश आपके लिए खुला है बिलकुल ओपन है इसका मतलब बैसाव रसिया के घर में आप जाओ देखने क्या कर रहा है रसिया पालक की स्वजी बना रहा है क्या साव क्या गूबी की सबजी बना रहा है रसिया वाले जाएंगे साव अमेरिका के घर में आराम से ओपन स्काई है आकास खुला है साव आराम से देखिए अमेरिका क्या भिंडी की सबजी बना रहा है क्या साव अमेरिका क्या बेगन की सबजी बना रहा है मेरे पैरे मित् जो देशों ने इस संदी में पाटिसिपेट किया है ना वो आराम से किसी देश पर भीया आराम से आकास के द्वारा इसकाई तभी तुका गया है निगरानी रख सकते हैं देख सकते हैं लेकिन याद कर ले ना मैंने चर्चा बताई थी कि जब ओपन स्काई ट्रेटी कालिनी जो रसिया का है न साब वहाँ पर जब अमेरिका आया तो रसिया ने मना कर दिया कह दिया अमेरिका सुनो आप अमारे सारी जगे पर देख लो लेकिन यहां आपको नहीं देखने देंगे हम कौन सी सबजी बना रहे हैं अमेरिका समझ चुकातार रसिया कुछ खेलने बाला ह साथ दगावाज है ना ये मेरे प्यारे मित्रों अमेरिका ने का हम अलग ही हो जाएंगे साथ कोई दिक्कत नहीं है लेकिन याद कर ले ना अमेरिका बहुत चालू है साथ अमेरिका पहले सामेन होता है फिर खोदी अलग हो जाता है दूसरों पर आरोप लगा देता है तगड़ाई का में इसका तो एक ऑफसन बिल्कुल सही है पता है दूसरा ब्यूसुद दुवाता साहब उसके बाद 1991 में ये रसिया बालग हुआ था ठीक है न यूएससर आर से कानिस मुल्टीपल टाइम मित्रों को सुना अभी हाइपर लूप चलाय गया था साहब यहां पर इहें साहब जीले मेरे पैरे मित्रों सुपिरियर जील याद कर लेना मल्टीपल टाइम पूची जाती हैं मिसिगन जील हिळाई उंटेरियो जील आईरे जीले साहब कानी ने राली है कोलंबीयो रिवार मिसीजी मिसोरी रवार, कोलो रोड रिवार मेरे प्यारे मित्रो, रियो ग्रांडे रिवार और ही मिसिसीपी रिवार है, इदर साव हडसन की रिवार पढ़ जाती है, बहुत सारी नदिया है, निमने लिकित में से कौन सी संस्ता, हाईपर लूप तकनिक का उपयोग करके, अल्ट्रा स्पीड पर मैंने आपको पढ़ाया था, बेल, उसका नाम है साव, ऐसा ही है, लास बेगास है, सोरी, लास बेगास में इस हाईपर लूप का परिछड किया गया था, याद है ना, कौन कौन गया था सबसे पहले, नाम याद है, तो बताईए कमेंट बॉक्स में मित्रो, जोस, जिग बताईए, सब कुछ बताईए, सिंसले बार, होता क्या है हाई पर लूप, ये सब जब इंडिया में सबसे पहली ये तकनीक आएगी ना, क्योंकि अमेरिका से अच्छे संबंद है हो, तो नीती आयोग ने इसका भया जाय जा लिया है, अध्धन लिया है ना, कहां कहां बना ही जाएगी सब, पुड़े से महाराष्ट से लेकर के मुंबई तक ये चलाने की बात की जा रही है, एक ओप्सन सही है, नीती आयोग की बात पहले कर लें थोड़ा बहुत, योजना आयोग की जगे, नीती आयोग एक जनवरी 2015 में आया था सब, इसके हैड तो PM मोदी होते ह सब मित्रों को पता है, लेकिन हाईपर लूप देखिए साब, ये साब एक बेक्यू ट्यू है, इसमें निर्यात है, क्योंकि भाईया नीटन जी बताते थे, एक घरसड का नियम होता है, किरिया करेंगे साब, उसके बदले में पृत किरिया मिलेगी, आप किसी से बुरा बो बोन सकता है, बिल्कुल बोन सकता है, उप जैसे अब आज देंगे, वैशे ही बापस आएगी, मेरे पैरे मित्रों इसी तरीका से किरिया और पृत करीया का नियम, जब नीटन का नियम बताता है नशाम, आप चलते हैं, हाँ बिल्कुल चलते हैं, तो आप की जो स्पीड है वो किस बज़े से धीमी होती है क्योंकि घरसड की बज़े से होती है यह जो घरसड है ना प्रत्वी का जो घरसड लगता है उस बज़े से हम कम दोड़ पाते हैं तभी आपने देखा होगा मित्रो जब लोग तेज डोड़ते हैं तो उंगलियों पर ज़्यादा दोड़ते हैं कभी लगाया हो देमाग और मेरे पैरे मित्रो जब यह ट्रेन चलती है तो माल गाड़ी कितना लोड ले जाती है उसके पईये कितने पतले होते हैं सुनिए क्यों होते हैं क्योंकि जितने पईये पतले होंगे साहब उतनी जगे पर कम घरसड लगेगा जाद है मोटे पईये कर देंगे साहब तो घरसड जादा लगेगा तभी मेरे पैरे मित्रों याद करिए जो चाकू होता है ना अपना ही काटने के लिए काम कितना पेना बना जादा क्यों बहिया कम जगे है तो घरसड कम लगेगा जब ये घरसड हटा दिया जाए रास्ते से जो हवा आती है उसे हटा दिया जाए तो हमारी स्पीड बहुत जादा बन सकती है सोचिए क्यों जब आदी सामने आती है उस हवा हट जाए गरसड भी हट जाये साह तो बहुत जादा स्पीड बन सकती है ये एलन मस्क ने सोचा था एलन मस्क के बारे में तो साहब एलन मस्क के बारे में तो आपको सुना सुना सू लग रहा है स्पेस एक्स के माले के साहब लेकिन ये लेकर के साहब ना दूसरे लोगा गई हमने अबिलकुल लेकर के आ गई बर्जिन कम्पनी के लेकर आ गई ये बर्जिन कम्पनी ने काम किया था ना ये पहले सबसे पहले लास वैगास में ये साब लगाई system मेरे प्यारे मित्रो इस vacuum में जो हवा होगी उसे ये निकालता रहेगा साब बिलकुन निकालता रहेगा इसमें जो चलता है इसे हम pod कहते हैं मेरे प्यारे मित्रो देखिए ये बाला तो पूरा का पूरा vacuum system बना दिया है ये बाला है पौर्ड इसमें लोगों को बैठाया जाएगा और इस भाईया vacuum से गज राज आएगा याद कर ले ना तो कोई पटरी होगी ना कुछ भी होगा मेरे प्यारे मित्रों तो स्पीड तो दाज़ बनी जाएगी साव सुआवे के ये चीज तो मेरे प्यारे मित्रों ये भी पता होना चाहिए नीचे भी चुमबक उपब भी चुमबक आराम सी चलता अरे भीया हिम फोर हिमाचल ने कर दिया कौन सी रोकेट साइंस है साथ बी आफ्सन बिलकुन सही है मेरे प्यारे मित्रों इस हिम सुरच्छा अभ्यान के तैत हिमाचल प्रदेश की सरकार सब को घर घर भेजेगी साथ और निगरानी करेगी कोरोना की कोरोना बढ़ रहा है हिमाचल प्रदेश ने तो बहुत सारे दर रहे हैं हमने का हाँ बिलकुन दर रहे हैं लोक सवा चार, रज सवा तीन, बिधान सवा अर्जाट, राश्चुद्धान, ग्रेट हिमाल है, इंदरीला, खिरगंगा, सिंबलवारा, पिन घाटी, स्वाव प्रतिसत, गैस कनेक्शन वाला पहला राज बन गया है, मित्रो, उत्राखंड में दर्रा है, उत्तम भईया, निती माल लोना यार, दिक्कत क्या है साथ, लिपुलेक दर्रा का उप्योग, केलास महांसरोबर यात्रा के लिए किया जाता है, हिमाचल प्रदेश में दर्रा याद करिए, रोहित ने तो रोहतांग दर्रा, सिपी पर तो सिपी कला दर्रा, बार किया तो बार फौर बारा लूचा दर्रा मेरे प्यारे मित्रो, रोहित ने सिप पर बार किया, ये याद कर लिजे, पेपर में आएगा तो आप कर देंगे, मनाली से लिह को जोडने वाला रोतांग दर्रे का नाम बदल करके साब अटल सुरंग कर दिया गया है याद करने ना रोहत वैया को सर्मा जी के लड़के को अत्रिक्त जानकारी में मेरे प्यारे मित्रों आज मैंने टाइप नहीं कर पाया है लेकिन बोही जानकारी है मैं आपको बता देता हूँ समानता का अधिकार 14-18 सुतंतरता का अधिकार 1922 सुसड की विरुद अधिकार 30-24 धार्मेक सुतंतरता 25-28 सचावा संस्कृति का अधिकार 39-30 संबैदानी कुपचारों का अधिकार समानता का अधिकार राइट टू इकुल्टी अनुच्छेद 14-15 में धर्म मूलवंस जाती अनुच्छेद 16 में सरकारी नियोजन में समान अवसर 17 में अंटेचिबिल्टी 18 में उपादियों का अंत 19 में सुतंतरता 20 में अपरादों के लिए 2 सिद्धी 21 में प्राण और देहिक की सुतंतरता 21 का में सच्चा का अधिकार 86 मा सम्मिदान संसोदन 2002 अनुच्छेद 22 में कुछ दसाओं में गरपतारी और निरूद के सरक्षड 166 नहीं कर सकते हैं आप 23 और 24 में धर्म की सुतंतरता आपका वैया आत्मा है आप किसी भी धर्म का प्रचार प्रसार कुछ भी कर सकते हैं 25 में 26 में भी धर्मे कार्यों के प्रवंदन की सुतंतरता अनुच्छेद 27 में किसी विशिष्ट धर्म के अव्रद्धी के लिए करों के संदाई के बारे में सुतंतरता अनुच्छेद 28 आपका कहता है कुछ सिच्छा सिंस्तानों में धार्मिक सिच्छा या धार्मिक उपासना में उपस्तित होने की बारे में आपको फूर्ट सुतन तरता है मेरे पैरे मित्रों 5 नवंबर को विश्ट सुनामी दिवास 7 नवंबर को राष्टरी कैंसर दिवास 9 नवंबर को राष्टरी बिदिक सेवा दिवास 10 नवंबर को विश्ट विज्ञान दिवास 11 नवंबर को राष्टरी सिच्छा दिवास 12 नवंबर को विश्ट निमोनिया दिवास और 13 नमंबर को राष्ट्री आयुर्वेत दिवास, 14 नमंबर को विसु मधमे दिवास, 16 नमंबर को राष्ट्री प्रेश दिवास, 17 नमंबर को राष्ट्री पत्तिकारता दिवास, 19 नमंबर को विसु सोचाला दिवास, 20 नमंबर को अंतर राष्ट्री बाल अधिकार दिवा 21 नवंबर को 20 मतस सिपालन दिवस मेरे प्यारे मित्रों ये सारा का सारा ज्यान पीडियक के माध्यम से अपने टेलीगराम पर सेर करता हूँ मैं दिनो दिन कोसिस करता हूँ मैं तो सर्थ 3 बजे 4 बजे उठ जाता हूँ मेरे प्यारे मित्रों लेकिन टेक्निकल इस उतिन आता है कि आप खुद सोचिये मुझे कैसा लगता होगा इतनी जल्दी उठने के बाद सेसन राइट टाइम पर नहीं आता है तो मुझे खुद गलत फील होता है गिल्टी फील होता है लेकिन आप सब का प्यार है तो किसी न किसी दिन जरूर सपलता विलेगी क्योंकि मेरे पास न तो कोई टीम है साब मैं खुदी सारी मेनत करता हूँ एक सेसन बनाने में लगबख 4-5 घंटे लगते हैं मित्रों तो इतना आसान भी नहीं है ये थोड़ा भी प्यार है मेरे प्रत मेरे प्यारे मित्रों तो थोड़ा भी या दम लगा करके सेसन को सेयर कर देना मिनेंगे कल मेरे प्यारे मित्रों तब तक के लिए बाइ बाइ तिल देन टेक के रसी यू जैहिंद जैवारत मस्त रहिए हसते रहिए सार दुनिया को भी हसाते रहिए जैहिल जैहारव